तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ बड़े होंगे। आज हम kaiju नंबर 8 सीजन 2 के एपिसोड 15 को एक्सप्लेन करेंगे। आज की इस एपिसोड में टोटल चैप्टर्स 86 से लेके 88 तक है और हमने पहले से ही अपने चैनल के अंदर चैप्टर 1 से लेके 85 तक एक्सप्लेन कर रखा है। अगर आप वीडियो पे नए हो और बाकी के चैप्टर्स नहीं देखे हैं तो पहले जाके उनको देख लीजिए, वरना वीडियो आपके बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगी। और अगर आपने देख रखा है तो चलिए बढ़ते हैं एपिसोड की तरफ। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम गेन नारुमी के पास्ट को देखते हैं, जहां पे इसाओ शिनोमिया ने कॉम्बैट बैटल में नारुमी को हरा दिया होता है और साथ ही में उससे कहता है, मुझे अपनी स्किल्स दिखाओ, मुझे किसी नल्ले और बातूनी ऑफिसर की ज़रूरत नहीं। और इसाओ की ये बात सुनकर नारुमी को बहुत ज़ोर से गुस्सा आता है। वह चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन वह इसाओ शिनोमिया को कभी नहीं हरा पाता। चाहे वह स्वॉर्ड्समैनशिप हो, टाइम पर लंच लाना हो, भले ही जूडो कराटे क्यों ना हो, वह हमेशा इसाओ से हार जाता था। अब प्रेजेंट में Narumi kaiju 11 के सभी अटैक्स को डॉज करके भाग रहा होता है। स्टाफ रूम के मेंबर्स देखते हैं कि गेन नारुमी ने अपनी कॉम्बैट पावर को 15 मिनट से भी ज़्यादा समय तक रिलीज करके रखा है। उनको इस बात का डर है कि नारुमी का सूट ओवरहीट ना हो जाए। इस चीज का फायदा उठाकर नंबर 11 नारुमी पर अटैक कर देगा। उसके बाद kaiju 11 कई सारे नारुमी के ऊपर वाटर अटैक्स करता है, जिन सभी को चकमा देकर नारुमी एकदम उसके पास आ जाता है और उस पर बस अटैक करने वाला होता ही है। लेकिन तभी नारुमी को kaiju नंबर 11 का एक वाटर अटैक लग जाता है, जिस चीज़ का फायदा उठाकर नंबर 11 नारुमी से दूर होते हुए कहता है कि वह kaiju नंबर 1 की फ्यूचर साइट एबिलिटी की सच्चाई के बारे में जानता है कि वह अपने टारगेट के बॉडी से निकलने वाली इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स की इंफॉर्मेशन के साथ उसकी मूवमेंट को प्रेडिक्ट कर पाता है, लेकिन तुम इनऑर्गेनिक ऑब्जेक्ट्स की मूवमेंट का पता नहीं लगा सकते जो कि इस समय तुम पर हावी होने वाली है। और ये कहने के साथ ही kaiju 11 Narumi के ऊपर कई सारे वाटर अटैक्स करता है, जिनसे नारुमी खुद को डिफेंड कर लेता है। ये देखकर सभी स्टाफ रूम के मेंबर्स हैरान हो जाते हैं कि उस kaiju को डिफेंड पानी करता है। कमांडर नारुमी की कॉम्बैट स्किल्स बिल्कुल वाइस कमांडर होशिनो के बराबर है और ये कहना गलत नहीं होगा कि वह हमारे डिफेंस फोर्स के सबसे ताकतवर कमांडर है। नारुमी उस पर अपनी स्कॉटन स्टाइल टेक्निक नंबर 1 का इस्तेमाल करने वाला था, लेकिन तभी kaiju 11 अपनी आंखें खोलते हुए कहता है कि उसको इस टेक्निक के बारे में पता है। और जैसे ही नारुमी उस पर अपनी technique number 1 eruption slash का इस्तेमाल करता है, वैसे ही kaiju 11 खुद को वाटर से डिफेंड कर लेता है। ये देखकर स्टाफ रूम के मेंबर्स भी हैरान होते हैं कि उसने पानी को शील्ड की तरह इस्तेमाल किया खुद को बचाने के लिए। उसके बाद kaiju 11 अपने पंच को चार्ज करके नारुमी के ऊपर थ्रो कर देता है, जिसको नारुमी काफ़ी इजीली डॉज कर लेता है और उसके एकदम से पीछे आकर अपनी स्कॉटन स्टाइल टेक्निक स्लैश लोवो का इस्तेमाल करने वाला था, लेकिन तभी ही kaiju 11 उसको बता देता है कि उसको इस टेक्निक के बारे में भी पता है और भी वाटर को कई सारे स्पाइक्स के फॉर्म में लाकर नारुमी के ऊपर थ्रो कर देता है, जिसको नारुमी अपने वेपन की मदद से डॉज कर बच जाता है। और kaiju 11 1 से लेके 7 तक नारुमी की सभी टेक्निक्स का नाम लेके उसको बताता है कि उसको सभी टेक्निक के बारे में पता है, क्योंकि उसके पास इसाओ सिनोमिया की मेमोरीज है। और ये कहने के साथ ही kaiju इलेवन अपने दोनों हाथों को बड़े फॉर्म में ट्रांसफॉर्म करके नारुमी के ऊपर क्लियर पंच मारता है, जिससे नारुमी एक दो बिल्डिंग से टकराता हुआ आखिरी बिल्डिंग में आकर गिर जाता है, जिससे नारुमी को काफी ज्यादा डैमेज मिलता है। स्टाफ रूम के मेंबर्स इंफॉर्मेशन देख बताते हैं कि नंबर वन के सूट के अलावा कमांडर नारुमी की बॉडी में कई सारे डैमेज मिले हैं। kaiju इलेवन नारुमी के पास आकर उससे कहता है कि ये काफी शर्म की बात है, मेरे पास कुछ मेमोरीज है तुम्हारे मास्टर की, जो कि उनके कहे हुए कुछ शब्द हैं कि मुझे किसी नल्ले ऑफिसर की ज़रूरत नहीं है। और ये कहते हुए kaiju इलेवन अपने कई सारे वाटर अटैक्स को बाहर लाता है। ये सुन चीफ इतामे हैरान होते हैं कि ना केवल kaiju इलेवन के पास kaiju वन की एबिलिटीज़ की इंफॉर्मेशन है, उसके पास चीफ इसाओ की मेमोरीज भी है। तभी kaiju इलेवन के हाथ पर एक सूट आके लगता है जो कि और किसी ने नहीं नारुमी ने मारा था। नारुमी कहता है कि मुझे इस कैरेक्टर की नज़र से मत देखिए। और हम देखते हैं कि Narumi kaiju नंबर इलेवन के पीछे इसाओ सिनोमिया को इमेज कर पा रहा था। वह उससे कहता है, फाइनली अब मैं तैयार हूँ आपके मुंह से वाव निकलवाने के लिए। और ये कहने के साथ ही Narumi kaiju नंबर इलेवन के हाथ काट उसके आगे से गुजर जाता है। इलेवन नोटिस करता है कि नारुमी के सूट में लगी आंखों का कलर चेंज हो चुका है और उसकी खुद की आंखों का कलर पर्पल से ग्रीन में चेंज हो चुका था। ये सब कुछ इसाओ सिनोमिया की मेमोरी में था ही नहीं। आखिर ये सब कुछ क्या हो रहा है? kaiju इलेवन अपने हाथ को रीजनरेट कर लेता है, लेकिन दोबारा नारुमी उसके हाथों पर शूट कर देता है और अपने हाथ को फिर से रीजनरेट करते हुए kaiju इलेवन नारुमी के ऊपर कई सारे वाटर अटैक्स थ्रो करता है। लेकिन अब नारुमी उसके सभी अटैक्स को सामने से अच्छे से देख पा रहा था। वह सामने से हमला इसलिए करता है ताकि वह अपने पैरों को सीधा कर सके। उसके सामने बनी पांच वाटर बॉल्स उसको डिफेंड करती है और बाकी के पीछे की वाटर बॉल्स उस पर अटैक करती है। उसके बाद नारुमी उसके सभी वाटर बॉल अटैक को अवॉइड करके उसके हाथों पर कट लगाकर उसके पीछे आ जाता है। साथ ही में उससे कहता है, मुझे पता है जैसे ही तुम पीछे मुड़ोगे मुझ पर अपनी सारी वाटर बॉल शूट कर दोगे। फिर नारुमी उस दिन को याद करता है जब इसाओ ने उसको नल्ला ऑफिसर कहते हुए हराया था, तो उसने अपनी ज़िंदगी में पहली बार एक हार देखी थी। चाहे वे कितनी भी कोशिश क्यों ना करे, जैसे कि combat battle, judo karate, swordsmanship या फिर शूटिंग मैच ही क्यों ना हो, वह नारुमी को इतने आसानी से हराता था जैसे कि वह उसके सामने कुछ ना ही हो। जो चीज़ नारुमी को सबसे ज़्यादा फ्रस्ट्रेट करती थी वो ये थी कि जब भी इसाओ उसको हरा देता था तो वह उसको हमेशा नल्ला ऑफिसर कह के पुकारता था। उस दिन के बाद नारुमी ने इसाओ को साबित करके दिखाने के लिए रिजल्ट्स लाना शुरू कर दिया। रिजल्ट, उसके बाद रिजल्ट और भी ज़्यादा रिजल्ट्स, और एक दिन वह नंबर वन के सूट का कंपैटिबल यूज़र बन गया। लेकिन इसाओ का वो चेहरा जो कि नारुमी से कभी भी इम्प्रेस नहीं हुआ, जिसे देखकर नारुमी को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगा। और एक दिन वो पता नहीं कैसे आ गया जब इसाओ बूढ़ा हो गया था और उसने मिशंस को भी ज्वाइन करना बंद कर दिया था और नारुमी को फर्स्ट डिवीजन का सेवेंथ कमांडर बना के इसाओ उसको एक दिन छोड़ के चला गया। और वो दिन भी इसाओ के साथ चला गया जब नारुमी इसाओ को कुछ साबित करके दिखाता। और ये कहना गलत नहीं होगा, नारुमी की ज़िंदगी में सिर्फ इसाओ ही वो शख्स था जिसको नारुमी कुछ साबित करके दिखाना चाहता था।
कंट्रोल रूम के लोग ये देख के हैरान होते हैं, वेपन नंबर वन सूट अपने आउटपुट लेवल पर है और फिजिकल मेंटल स्ट्रेस काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। इतामी इसका मतलब पूछता है तो कुरुसु बताता है कि इसके बारे में अब तक कोई क्लू नहीं मिला, लेकिन वह ये देख सकता है कि कमांडर नारुमी के नर्वस सिस्टम में काफी ज्यादा दबाव पड़ रहा है। अगर कमांडर नारुमी ने अपनी कॉम्बैट पावर को कुछ और देर तक रिलीज करके रखा तो उनका दिमाग फट जाएगा। Narumi kaiju 11 के ऊपर शूट करके उसके सभी वाटर अटैक्स को डॉज करके उसके सभी हाथों को काटने लगता है। जितने बार भी 11 अपने हाथ को रीजनरेट करता, नारुमी तुरंत ही उसको काट देता और अब तो नारुमी वाटर के भी मूवमेंट को पढ़ पा रहा है। उसकी फिजिकल बॉडी के मूवमेंट के अलावा अब नारुमी उसके इनऑर्गेनिक अटैक वाटर की भी मूवमेंट को पढ़ पा रहा है। अब नंबर 11 से रहा नहीं जाता और वह नारुमी से पूछ ही लेता है कि kaiju नंबर वन के पास तो सिर्फ यही एबिलिटी थी कि वह अपने अपोनेंट की बॉडी के इलेक्ट्रिकल सिग्नल से ही उसकी मूवमेंट को प्रिडिक्ट कर पाता है। नारुमी इसको बताता है कि हाँ, जब तक ये एबिलिटी नंबर वन के पास थी और वह एकदम से उसके पीछे आकर उसको बताता है कि उसके सूट के अंदर kaiju वन की कई सारी आंखें लगी है, जिससे वह इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स, टेम्परेचर में उतार चढ़ाव और एरिया के हर एक हिस्से को समझ सकता है। इन सभी इन्फॉर्मेशन के साथ अपनी मेंटल विजन का इस्तेमाल करके हाँ, मैं इस चीज़ में सक्षम हो चुका हूँ कि अब मैं फ्यूचर साइट एबिलिटी का इस्तेमाल कर पा रहा हूँ। आसान भाषा में मेरे पास अब फ्यूचर देखने की पावर है। ये एबिलिटी तब तक बाहर नहीं आई जब तक ये kaiju नंबर वन के पास थी, क्योंकि अब ये मेरे पास है तो मैंने इसको डेवलप करके अपनी पावर बना लिया। और इसी वक्त हम kaiju नंबर वन को देखते हैं जिसके ऊपर नारुमी बैठा था। बाबरे, इसकी बॉडी के हर एक हिस्से में आंखें हैं। अगर आपको याद हो तो सीजन वन के अंदर इसाओ ने बताया था कि kaiju वन देखने में काफी ज्यादा भयानक लगता है। और अगर आपने अब तक सीजन वन नहीं देखा तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप वहां से जाकर देख लेना। नारुमी की ये बात सुनकर सभी लोग हैरान होते हैं। ये सुनकर kaiju इलेवन नारुमी भी कई सारे वाटर अटैक्स थ्रो करते हुए कहता है कि ये सारी बकवास करना बंद करो, इसाओ शिनोमिया की मेमोरी के अंदर kaiju वन की इस एबिलिटी के बारे में कुछ है ही नहीं। नारुमी इलेवन से कहता है कि हाँ, इस एबिलिटी के बारे में इसाओ को बिल्कुल भी नहीं पता, क्योंकि इस पावर को उसने खुद बनाया है। नारुमी सामने से उसके ऊपर शूट करके उसके एकदम से पीछे आकर कहता है, मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं देख पा रहा हूँ तुम्हारा कटा हुआ सर। और, और ये कहने के साथ ही नारुमी अपनी squadron style gun shot technique number six seven branched sword का इस्तेमाल करता है। यहाँ से हम थोड़ा पास्ट का सीन देखते हैं जहाँ पे इसाओ शिनोमिया जवान था और फर्स्ट डिवीजन का कमांडर भी। तभी वहाँ पर इतामे आकर कहता है कि मुझे इस चीज़ की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि इतनी रात को तुम जैसा कठोर व्यक्ति ट्रेनिंग कर रहा होगा। क्या इसका कारण गेन नारुमी है? तुम्हें फील हो गया कि गेन नारुमी तुम्हें जल्दी ही पीछे छोड़ने वाला है? गेन नारुमी एक ऐसा ऑफिसर जो कि अपने प्लेटून लीडर की बात नहीं मानता और अपने प्लेटून के साथ भी नहीं रहता है।
उसको अपनी प्लेटून से आठ बार निकाला जा चुका है। ये बच्चा खुद में ही एक बहुत बड़ी मुसीबत है। इस समय इसके हालात ऐसे हैं कि इसको डिफेंस फोर्स से परमानेंट छुट्टी दी जा रही है। लेकिन जिस तरीके से तुम इसाओ बिहेव कर रहे हो, मुझे लगता है कि उस बच्चे का सबसे बड़ा वेपन उसकी स्किल है और इसाओ की वजह से ही नारुमी अब तक डिफेंस फोर्स से बाहर नहीं निकाला गया। इसाओ सुनोमिया फिर से ट्रेनिंग करते हुए कहते हैं कि मुझे इस बात का यकीन है, एक ना तो एक दिन गेन नारुमी फर्स्ट डिवीजन का एक सेंट्रल पार्ट होगा अपनी स्किल्स की वजह से। लेकिन जब जीतने की बात आती है तो उसके पास एक्सपीरियंस की कमी है और ये चीज़ मेरा कर्तव्य है कि मैं उसके सामने एक बड़ी दीवार बनकर खड़ा रहूं और मैं उसके सामने शर्मनाक तरीके से तो नहीं हारने वाला जब तक वे कायदे कानून को ना समझ लें। और अब प्रेजेंट में इतामे अपने मन में सोच रहे होते हैं, इसाओ तुम देख सकते हो जिस पेड़ को तुमने पानी दिया अब वे पेड़ खिल चुका है। और हम नारुमी की स्कॉटन स्टाइल टेक्निक का असर आसमान में भी देख सकते हैं। और जहां बात आती है kaiju 11 की, उसके तो छितड़े उड़ चुके हैं। नारुमी आसमान की तरफ देखते हुए कहता है, क्यों बे बुढ़ाऊ, कोई नल्ला ऑफिसर ऐसा कर सकता था? मुझे काफी ज्यादा खुशी होगी जब तेरे भोंदू शकल से आंसू आएंगे। और ये कहते हुए नारुमी इसाओ को इमेजिन कर चिढ़ाने लगता है, जहाँ पे इसाओ हल्की सी मुस्कान लिए नारुमी की तरफ देख रहा था। नारुमी थकी हालत में बैठ जाता है और वे इमेजिन भी नहीं कर पाता कि इसाओ की आंखों से आंसू आएंगे तो वह कैसा लगेगा। और किकोरू भी नारुमी की ये सारी बकवास सुन लेती है, लेकिन वह कुछ नहीं कहती क्योंकि ये उसके फादर और नारुमी के बीच की बात थी। सीन शिफ्ट होता है और हम चोफू एयरपोर्ट को देखते हैं, जहाँ पे kaiju 12 और होशिनो आपस में भिड़ रहे होते हैं। होशिनो kaiju 12 से दूर हटके उसके ऊपर क्रॉस स्लैश लगाता है। उसी वक्त kaiju 12 भी यही करता है, जिससे kaiju 12 का कट होशिनो के सूट पे लग जाता है और उसके सूट से उसका खून निकल रहा होता है। कोनोगी ये देख सोचती है कि ये ऐसा पहली बार है जब वाइस कमांडर होशिनो एक छोटे kaiju से हार रहे हैं। तभी kaiju 12 होशिनो के ऊपर अटैक करता है, जिसे ब्लॉक करके होशिनो उससे थोड़ा दूर हटते हुए सोचता है कि इसकी पावर, स्पीड, कॉम्बैट एबिलिटी बिल्कुल kaiju नंबर 10 की जैसी है। और होशिनो को kaiju 10 की वो बात याद आती है जो कि उसने बताई थी कि वह एक प्रोटोटाइप है। तभी एकदम से kaiju 12 होशिनो के पीछे आकर उस पर अपनी दोनों ब्लेड से हमला कर देता है, जिसे होशिनो अपनी कटाना की मदद से ब्लॉक तो कर लेता है, लेकिन वह दोनों टूट जाती है। और होशिनो कहता है कि ये kaiju फिनिश्ड प्रोडक्ट है मुझे हराने के लिए। तो इसी के साथ इस चैप्टर का एंड होता है और हमने टोटल चैप्टर 1 से लेके 88 तक एक्सप्लेन कर दिया है, जो कि आपको मेरे चैनल पे जाके मिल जाएगा। I hope आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आती होगी। अगर पसंद आती है तो कमेंट करके जरूर बताना, जिससे मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे। और अब मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।
क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ?